Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं लर्निंग आउटकम गैप सामग्री पुस्तक, यहाँ पर जो इस प्रकार से आपको मिली होगी। तो हम कक्षा 7वीं के विषय अंग्रेजी के पेज नंबर 91 से लेकर 93 तक का पूरा हल देखने वाले इस वीडियो में। यदि आपने इसके स्टार्टिंग पेज तिरपन से लेकर 90 तक का हल नहीं देखा है तो वीडियो के अंत में आपको यहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो उस पर क्लिक करके आप पूरे वीडियो एक साथ में देख सकते हैं। और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि आपको त्रैमासिक पेपर, अर्धवार्षिक पेपर और वार्षिक पेपर का सोल्यूशन मिल सके। ये हमारा 2022-23 के लिए हल है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम ख़राब किए। तो यहाँ पर हमारा दिया गया है एक्टिविटी फर्स्ट, तो ये एक्टिविटी फर्स्ट दी गई है यहाँ पर, तो इसको पढ़ लेते हैं क्या दिया गया है। तो यहाँ पर देख लीजिए पेज नंबर 91 पर दी गई है, तो इसको पढ़ लेते हैं थोड़ा। इसमें क्या दिया गया है, I am Arpita, I am, uh, 12 year old, mister Sanjay Singh is my father, mistress Preeti Singh is my mother, I go to government middle school Nehru Nagar. तो यहाँ पर ये इसके इंट्रोड्यूस था। अब इसके बाद हमें यहाँ पर आंसर देना है, तो यहाँ पर आंसर देना है तो आंसर अच्छे से देख लीजिए क्या क्या देना है। तो पहला हमारा क्वेश्चन यहाँ पर है माय नेम इज, तो मेरा नाम क्या है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो अच्छे से स्पेलिंग लिख लेंगे। देखिए क्या लिखना है, A R P I T, क्या लिखना है, A R P I T A, Arpita. इसके बाद एज कितनी है, तो यहाँ पर एज लिखेंगे, एज है हमारी 12 साल, 12 लिख देंगे, 12 है। और मिस्टर यहाँ पर अब क्या है, माय फादर्स नेम इज, यानी मेरे पिताजी का नाम है, तो यहाँ पर पिताजी का नाम लिखेंगे M R, M R Sanjay, S A N J A Y, Sanjay Singh. Singh की स्पेलिंग लिख लेंगे S I N G H, ये हो जाएगी आपकी सिंह की स्पेलिंग। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको यहाँ पर ये लिखना था, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो पेज नंबर 91 है इसकी वर्कशीट यहाँ पर कंप्लीट होती है। तो पहले में हमें लिखना है अर्पिता, दूसरे में लिखना है आपको 12 और तीसरे में लिखना है मिस्टर संजय सिंह। आशा है कि आपने यहाँ पर अच्छे से इसको नोट डाउन कर लिया होगा। तो अब देखते हैं आगे अगला क्या दिया गया हमारा। तो अगले में हमें क्या करना है यहाँ पर, तो यहाँ पर ये दिया गया हमारा स्टेप और थोड़ा आगे दिया है इसमें। तो यहाँ पर हमसे पूछा है उसकी माँ का नाम, तो यहाँ पर माँ का नाम आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर स्कूल का नाम भी आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तो स्कूल का नाम आपको यहाँ पर उसकी माँ का नाम था यहाँ पर, वो देख लेते हैं, प्रीति, ठीक है, प्रीति नाम है यहाँ पर उनकी माँ का। तो जो आप आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, तो अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए दोनों, यानी माँ का नाम और स्कूल का नाम आपको दोनों ही यहाँ पर डिस्प्ले पर दिख रहे होंगे, तो नोट डाउन कर लिए होंगे आशा है आपने। अब यहाँ पर नीचे देखते हैं क्या दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं। स्टेप नंबर तीसरा क्या दिया है, तो यहाँ पर स्टेप नंबर तीसरे में दिया गया है, यहाँ पर लिखा है now write a small paragraph about you. अपने बारे में यहाँ पर आपको एक समरी लिखनी है। तो यहाँ पर हमें समरी लिखनी है, तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर समरी का आंसर आपको दिख रहा होगा। तो इसका आपको आंसर अच्छे से नोट डाउन कर लेना है। तो यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पर समरी के बारे में लिखा है, my name is Pawan Kumar Lodhi, I am यहाँ से ट्वेंटी ईयर्स ओल्ड, यहाँ से हो जाएगा आपका। तो अच्छे से दिख रहा होगा। इसी प्रकार से आपको नोट डाउन कर लेना जिस प्रकार से आप में इसमें लिखा हुआ है। आशा है कि आपने अच्छे से नोट डाउन इसे कर लिया होगा। तो आइए अब थोड़ा और देख लेते हैं आगे हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो आगे हमारा यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, तो ये दिया है, इसमें पढ़ लेते हैं क्या दिया गया है। यहाँ पर देख लीजिए, ये ग्रुप वर्क दिया गया है यहाँ से। तो यहाँ पर ये दिए गए हैं, यहाँ पर हिंट दी गई है और यहाँ पर लिखा है tree are very useful for us, they cause rainfall. तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है तो इसे पूरा भरना है, ठीक है। तो यहाँ पर भरने के लिए आपको यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसको अच्छे से यहाँ पर देख लीजिए, इसका आंसर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तो अच्छे से नोट डाउन इसको कर लीजिए। They gives us oxygen, wooden और मेडिसिन। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिए गए होंगे, तो इनको अच्छे से भरते चलिएगा। ये इतना है से आशा है कि आपने भर लिया होगा। इसके बाद आगे थोड़ा आपको और भरना है यहाँ पर। तो यहाँ पर भरने के बाद यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, यहाँ से अच्छे से नोट डाउन इसको सबको कर लीजिए। तो यहाँ पर ये आंसर आपके कंप्लीट हो जाएंगे। आशा है कि आपने पूरा वीडियो यहाँ तक अच्छे से नोट डाउन किया होगा। तो यदि वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसके आगे देखते हैं तो आगे हमारा क्या दिया गया है इसका। तो आगे हमारा इसका ये दिया गया है आपका नेक्स्ट पार्ट नीचे। तो नीचे का पार्ट दिया गया है आपका, यहाँ पर क्या है पढ़ लेते हैं इसे। तो ये लिखा है pair work, talk your friend about Gandhi ji and his life, write things that you would like to follow, choose from the given words. तो यहाँ पर लिखा है आपको, यहाँ पर ये ऊपर जो वाक्य दिए गए हैं, यानी यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं, इनसे आपको इन रिक्त स्थानों को यहाँ पर ये पूर्ति करनी है। तो किस में कौन सा भरना है तो यहाँ पर देखते चलिएगा। तो पहला हमारा लिखा है, यहाँ पर पढ़ लेते हैं, the life of Mahatma Gandhi left a lasting, left a lasting on my mind. ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा। पहले वाले में हमें क्या भरना है तो यहाँ पर देखते चलते हैं। और फिर इसके बाद क्या लिखा है, till today Gandhi ji is a living for Indians. यहाँ पर he is an example to be, he did not remember having told a during his school days, he taught taught us the खाली स्थान यहाँ पर और non non violence and non cooperation. तो यहाँ पर इसमें भरना है, तो देख लीजिए क्या क्या भरना है। तो पहले वाले में हमें भरना है यहाँ पर, इस वाले खाली स्थान में आपको भरना है। यहाँ पर पहले में भरेंगे हम इम्प्रेशन, यानी ये वाला वर्ड भरेंगे इस वाले खाली स्थान में। दूसरे वाले में आप क्या भरना है, तो दूसरे वाले में भरेंगे आप इस वाले वर्ड को भरेंगे इस वाले में खाली स्थान में, ध्यान रखेंगे दूसरे में। इसके बाद तीसरे वाले खाली स्थान में आपको क्या भरना है, तो तीसरे वाले खाली स्थान यानी इस वाले खाली स्थान में आप भरेंगे यहाँ पर इस वाले को, रियलिटी को, यानी इस वाले को।
तीसरे वाले को। इसके बाद अगले वाले में आपको किसको भरना है, तो अगला वाला हमारा जो खाली स्थान है यहाँ पर हो जाएगा ये वाला पीले कलर से जो किया गया है, इसमें हमें भरना है लाई वाला, ये वाला, यानी ये हमारा चौथा हो जाएगा। इसके बाद जो लास्ट बचा हुआ है वो हमारा क्या है यहाँ पर, तो उसको भी देख लेते हैं। लास्ट वाला हमारा ये खाली स्थान दिया गया है, इसमें हमें भरना है कॉपीड। तो ये आपके यहाँ पर पूरे रिक्त स्थान कंप्लीट भर चुके होंगे। जिस कलर से ये खाली स्थानों के नीचे अंडरलाइन की गई है वही कलर वाला आपको वर्ड यहाँ पर भरना है। आशा है कि आपने अच्छे से समझ लिया होगा इसको, तो अच्छे से भर लिया होगा। तो यहाँ
और इससे संबंधित आपको जितनी भी वीडियो है तो पूरी आपको वीडियो चाहिए तो किस प्रकार से आप यहाँ पर इसके जो कंप्लीट वीडियो है वो कैसे आप यहाँ पर निकालेंगे। तो देख लीजिए यहाँ पर किस प्रकार से करेंगे। यहाँ पर इस नाम पर आपको दबा देना है। तो नाम पर आपको यहाँ पर इस प्रकार से क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से कुछ आपका लोडिंग होगा। और यहाँ पर होने के बाद आपको जस्ट यहाँ पर जाकर इस वाले ऑप्शन पर, ये यहाँ पर दिख रहा है तीसरे नंबर पर ऊपर, इस वाले पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, देख लीजिए यहाँ पर। अब बस इस पे जाकर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, ये देख लीजिए कक्षा 7वीं की लर्निंग आउटकम, यहाँ पर जो किताब दी गई है तो इसका हल दिखाया हुआ है यहाँ पर, कौन सी किताब का है आपका यहाँ पर अंग्रेजी का। तो यहीं पर आपको पूरे वीडियो एक साथ में मिल जाएंगे। देख लीजिए किस प्रकार से मिलेंगे, तो मैं आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करके दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पर हमारा जो वीडियो है वो एंड हो रहा है। और यदि हमारी मेहनत आपको अच्छी लग रही है तो यहाँ पर वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।